वेलकम गाइस तो आज के इस लेक्चर में हमने वेन डायग्राम्स ड्रॉ करनी है। तो सबसे पहली जो वेन डायग्राम हमने ड्रॉ करनी है, वो है आपके पास ए यूनियन बी और फिर उसका कॉम्प्लीमेंट। तो देखिए इसको कैसे ड्रॉ करेंगे। सबसे पहले हम यूनिवर्सल सेट ड्रॉ कर लेते हैं। और उसमें हम एक अपना एक ए सेट और ये हमारा बी सेट ड्रॉ करते हैं। ये ए है और ये हमारा बी है। तो इनकी हमने लेनी है यूनियन। तो देखिए जब हम इनकी यूनियन लेंगे तो हमारे पास कौन सा सेट आएगा, दैट इज़ ये पूरा पूरा इनसाइड वाला सेट आ जाएगा, ये कंप्लीट। तो जब हम इसकी कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे तो ये यूनिवर्सल सेट में, तो देखिए इसके राउंड ये आउटर वाला जितना भी रीजन होगा हमारे पास, हमने क्या कर देना है, इस सारे वाले को शेड कर देना है, क्योंकि यूनियन में हमारे पास ये पूरा पूरा सेट जो है हमारे पास वो यूनियन में आ जाएगा ये पूरा। तो उसका जो ये आउटर बनेगा यही हमारे पास क्या आ जाएगा, ये पूरा पूरा सेट को हमने शेड कर देना है। और ये सेट हमारा क्या रिप्रेजेंट करेगा, ए यूनियन बी फिर उसका कॉम्प्लीमेंट। तो अगला सेट जो हमें निकालना है वो वेन डायग्राम जो हमने ड्रॉ करनी है वो है ए कॉम्प्लीमेंट, फिर उसकी इंटरसेक्शन चाहिए हमको बी कॉम्प्लीमेंट से। तो देखिए बेसिकली हम इसको भी कैसे ड्रॉ करेंगे। तो देखिए मान लीजिए ये हमारे पास ए सेट है और यहाँ पे मेरे पास एक बी सेट है। तो सबसे पहले उसने बोला है ये ए सेट और ये बी सेट। तो सबसे पहले उसने हमसे बोला है कि आपको ए का कॉम्प्लीमेंट चाहिए। तो सबसे पहले हम ए के कॉम्प्लीमेंट को शेड करते हैं। तो मैं जो शेडिंग कर रहा हूँ ना वो कुछ इस तरह से कर रहा हूँ, गोल गोल वाली। तो इस ए कॉम्प्लीमेंट में मेरे पास जो भी ये रीज़न होगा वो ये वाला होगा, जहाँ पर मैं ये करली वाला शेड कर रहा हूँ।
देखिए जहाँ जहाँ मैं ये करली वाला शेड कर रहा हूँ वो सारा का सारा रीज़न जो है मेरे पास वो एक तरह से बी ए का कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा, दैट इज़ ये पूरा का पूरा रीज़न जितना भी आपको दिख रहा है ये। उसके बाद हमें क्या करना है, बी का कॉम्प्लीमेंट लेना है। तो बी के कॉम्प्लीमेंट में देखिए हमारे पास कौन सा रीज़न आएगा। अब ये सेट बी बड़ा है तो इसके कॉम्प्लीमेंट में हमारे पास, अभी मैं लाइन से ड्रॉ कर रहा हूँ, ये वाला रीज़न आ जाएगा सारा। तो ये मेरा बी, ठीक है। अब उन्होंने क्या है कि हमको इसकी इंटरसेक्शन चाहिए। तो देखिए ये मेरे पास ए था तो ए कॉम्प्लीमेंट में ये पूरा आ गया, ये बी था और बी कॉम्प्लीमेंट में ये पूरा आ गया, ठीक है। तो डैट मीन्स अब इनमें कॉमन पोर्शन क्या आया, उनमें तो जो कॉमन पोर्शन था वो हमारे पास सिर्फ ये आउटर वाला ये आया और एक ये आया, क्योंकि जो ये पोर्शन था वो बी में नहीं आ रहा और जो ये वाला पोर्शन था वो ए कॉम्प्लीमेंट में आ रहा है और ये वाला पोर्शन जो है वो बी कॉम्प्लीमेंट में आ रहा है। मतलब ये पोर्शन कॉमन किसी में नहीं आ रहा, तो कॉमन पोर्शन जो रहेगा वो सिर्फ हमारे पास यही रहेगा। डैट इज़ जो इस केस में हमारे पास आया था, डैट इज़ ये अब जब हम इनको शेड करेंगे तो आपको कैसे शेड होगा, वो बिल्कुल ऐसे ही शेड हो जाएगा, मतलब कि यही रीज़न हमारे पास क्या है, कॉमन आने वाला है इन दोनों का। अब नेक्स्ट देखिए हमारे पास क्या है, हमें क्या करना है, ए इंटरसेक्शन बी और फिर उसका कॉम्प्लीमेंट को कैलकुलेट करना है। तो मान लीजिए ये हमारे पास ए सेट है और ये हमारे पास बी है, तो इसका जो इंटरसेक्शन वाला पोर्शन होगा वो कौन सा होगा, ये वाला पोर्शन होगा, ये बीच में जो ये आ रहा है। तो इंटरसेक्शन में हमारे पास ये पोर्शन आ रहा है प्रॉपर। तो ये पोर्शन का हमको क्या चाहिए, कॉम्प्लीमेंट चाहिए। तो इस पोर्शन का कॉम्प्लीमेंट क्या हो जाएगा, बस वो पूरा का पूरा रीजन आपके पास जो आउटर साइड में पड़ा है, दैट इज़ ये वाला, इसके आउटर जितना भी ये पोर्शन होगा ये हमारे पास क्या आ जाएगा, हमारा उसका कॉम्प्लीमेंट आ जाएगा। अब हमें क्या निकालना है, हमको ए कॉम्प्लीमेंट, बी कॉम्प्लीमेंट और उनकी यूनियन निकालनी है। तो देखिए अब इसमें क्या करेंगे हम, अब मान लीजिए ये हमारे पास ए सेट है और ये हमारे पास बी सेट है। तो अब हमें ए का कॉम्प्लीमेंट निकालना है। तो देखिए ए के कॉम्प्लीमेंट का भी रीज़न चाहिए और बी के कॉम्प्लीमेंट का भी रीज़न चाहिए। तो सबसे पहले उनकी यूनियन चाहिए। तो ये मेरे पास ए सेट है और ये बी है, तो मैं ए वाले का कॉम्प्लीमेंट ड्रॉ कर लेता हूँ। तो ए वाले का कॉम्प्लीमेंट मेरे पास ये सारा रीज़न होगा, तो दैट मीन्स ये रीज़न आएगा हमारे पास प्रॉपर। अब दूसरा हमें बी का कॉम्प्लीमेंट चाहिए। बी सेट देखिए हमारे पास ये पड़ा है, तो जब हम इसका कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे तो ये रीज़न आ जाएगा। तो डैट मीन्स जब हम इनकी यूनियन करेंगे तो डैट मीन्स ये वाले पोर्शन को छोड़कर, ये वाला जो पोर्शन है इसको छोड़कर हमारा ये आउटर रीजन जो भी आ रहा है वो आ जाएगा। डैट मीन्स इन दोनों में भी हमारे पास सेम रीज़न आ रहा है। एक तरह से हमने जो ये दो रिजल्ट्स हैं इनको वेन डायग्राम के थ्रू प्रूफ ही किया है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है इन्होंने। तो आप इसको खुद ट्राई करें, ये हम सभी को आना चाहिए।